दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में, साथ ही साथ यहां पर बात करने वाले हैं मार्केट से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। तो Tata Power, Suzlon एनर्जी या फिर KPIT टेक्नोलॉजीज के अंदर अगर आपने Investment कर रखा है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। साथ ही साथ दो और शेयर्स के यहां पर हम बात करने वाले हैं जहां पर आपको तीस रुपए पर शेयर्स का इंटरिम डिविडेंड और साथ ही साथ वन इस टू थ्री के रेशो का स्प्लिट देखने को मिलने वाला है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक अपस्टॉक्स जैसे इंडिया के लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Tata Power के बारे में बात करें उससे पहले मैं मार्केट से जुड़ी कुछ चार बड़ी अपडेट्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, जिसको देखते हुए कल के दिन हमें मार्केट में बड़ी तेजी आते हुए देखने को मिल सकती है। जैसा कि आपको पता है कि कल से नया Trading वीक स्टार्ट होने जा रहा है और इस नए Trading वीक में जो सबसे ज-, बड़ी चीज यहां पर फोकस में रहने वाली है वो है यूनियन बजट। जी हां दोस्तों, बजट से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन से यहां पर एक्सपर्ट्स को भी और साथ ही साथ इन्वेस्टर्स को भी। तो यहां पर जो फर्स्ट फरवरी के दिन हमें बजट देखने को मिलेगा उससे मार्केट बहुत ज्यादा रिएक्ट कर सकता है। वहीं अगली अपडेट्स की बात करें तो ऑटो स्टॉक्स। जी हां दोस्तों, ऑटो स्टॉक्स काफी ज्यादा फोकस में रहने वाले हैं क्योंकि फर्स्ट फरवरी के दिन हमें बजट की अनाउंसमेंट तो देखने को मिलने ही वाली है, लेकिन ऑटो स्टॉक्स के भी जो मंथली सेल्स के नंबर है वो हमें यहां पर रिलीज होते हुए देखने को मिलेंगे, जिसमें mainly Tata Motors, Maruti Suzuki, Bajaj Auto, TVS Motors, Eicher Motors, Mahindra and Mahindra, Escorts और अशोक लीलैंड जैसे शेयर्स काफी ज्यादा फोकस में आपको देखने को मिल सकते हैं। अगली एक्टिविटी के ऊपर बात करें जहां पर इन्वेस्टर्स का सबसे ज्यादा फोकस रहने वाला है वो है फॉरेन इन्वेस्टर्स के ऊपर। फॉरेन इन्वेस्टर्स अभी भी लगातार मार्केट से सेलिंग कर रहे हैं, माल बेचकर बाहर हो रहे हैं और 2014 से लेकर अभी तक की ये सबसे बड़ी बिकवाली हमें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तरफ से देखने को मिल रही है। लास्ट वीक भी फॉरेन इन्वेस्टर्स ने इंडियन स्टॉक मार्केट में से लगभग बाईस हजार करोड़ रुपए की सेलिंग करी है और अगर जनवरी मंथ की बात करी जाए तो लगभग सैंतीस हजार सात सौ करोड़ रुपए की बिकवाली एफआईआई अभी तक कर चुके हैं। वहीं डीआईआई ने अभी तक मार्केट को थोड़ा सा यहां पर संभाल रखा है क्योंकि डीआईआई ने लास्ट वीक दस हजार आठ सौ करोड़ रुपए की खरीदारी करी है और पूरे जनवरी मंथ में 18,300 करोड़ रुपए की खरीदारी करी है। लेकिन अगर फॉरेन इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इन्वेस्टर दोनों ही अगर मार्केट में बिकवाली करते हैं तो इसका अल्टीमेटली प्रेशर आपको इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। तो एफआईआई और डीआईआई की एक्टिविटी के ऊपर भी आपको सबसे ज्यादा फोकस रखना होगा। वहीं अगली बड़ी अपडेट्स की बात करें वो है ऑयल के प्राइसेस। जी हाँ दोस्तों, अक्टूबर 2014 से लेकर अभी तक में ऑयल के प्राइसेस सबसे उच्च स्तर पर हमें देखने को मिल रहे हैं और ये इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए एक नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री की जो मीटिंग हमें सेकेंड फरवरी के दिन देखने को मिलने वाली है, ये मीटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है as compare to Indian stock market. इसमें अगर आपको पता हो तो इंडिया के अंदर जो ऑयल की डिमांड से उसका जो रिक्वायरमेंट है वो 80 टू 85 परसेंट इंपोर्ट से ही यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो यदि यहाँ पर ऑयल के प्राइसेस बढ़ते हैं तो अल्टीमेटली इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर उसका काफ़ी बड़ा इंपैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। बात करें अगली बड़ी अपडेट्स के बारे में तो ग्लोबल क्यूज। जी हाँ दोस्तों, जो अभी हमें यूक्रेन एंड रशिया के बीच में वॉर की सिचुएशंस क्रिएट होते हुए देखने को मिल रही है। हालांकि मैंने आपके साथ कल भी एक बड़ी अपडेट शेयर करी थी जिसमें मैंने आपको बताया भी था कि अभी यहां पर वॉर की सिचुएशंस पर थोड़ा सा स्टेबलाइज हमें होते हुए देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपको इस न्यूज़ को भी बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। अगर पूरे वीकेंड वीक में अगर यूक्रेन और रशिया के बीच जो वॉर की सिचुएशन है, अगर इसको लेकर कोई नेगेटिव न्यूज़ निकल कर आती है तो वो डायरेक्ट हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट को भी इंपैक्ट डाल सकती है। वहीं हमें जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक की जो बैंक ऑफ इंग्लैंड की जो मीटिंग थर्ड फरवरी के दिन देखने को मिलने वाली है, ये मीटिंग भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इन सभी मीटिंग के आउटकम्स आपको हमारे Telegram Channel से शेयर कर दिए जाएंगे, तो यदि आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये तो हो गई मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स के बारे में जिनके ऊपर आपको सबसे ज़्यादा फोकस रखना है। और अगर ये न्यूज़ पॉजिटिव निकल कर आती है तो मार्केट भी आपको कल से काफ़ी अच्छी वॉल्यूम में देखने को मिल सकता है, काफ़ी अच्छी शानदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। बात कर लेते हैं अगले शेयर्स के बारे में, जहां पर आपको तीस रुपये पर शेयर्स का इंटरिम डिविडेंड देखने को मिल रहा है और कंपनी ने जो एक्स डेट यहां पर अनाउंस करी है वो है इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस। शेयर्स का नाम भी अगर मैं आपको बताऊं तो कंपनी का नाम है सारेगामा इंडिया लिमिटेड। जी हां दोस्तों, पिछले एक साल के अंदर कंपनी तीन सौ तिरपन परसेंट तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। कंपनी ने रिसेंटली अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिए हैं, जहां पर कंपनी ने एक सौ छियालीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया है और उसी के सामने बयालीस करोड़ रुपए का कंपनी की तरफ से नेट प्रॉफिट भी जनरेट किया गया है, जिसको देखते हुए कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन भी काफी पॉजिटिव हमें देखने को मिल रहा है। तो यदि आपने शेयर के अंदर Investment कर रखा है तो कल के दिन आपको यहां पर तीस रुपए पर शेयर्स के इंटरिम डिविडेंड जैसी बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिलने वाली है। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अगले शेयर्स के बारे में, जहां पर आपको स्प्लिट जैसी बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल रही है। जी हां दोस्तों, पांच रुपए की स्पेनिश शेयर्स में ही कंपनी ने स्प्लिट की बड़ी अनाउंसमेंट करी है। ये शेयर पिछले एक साल में तीन सौ पच्चीस परसेंट तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका है। और आप यहां पर देख सकते हैं कंपनी की तरफ से जो स्प्लिट अनाउंस किया गया है वन इस टू थ्री के रेशो का, यानी कि जो अभी हमें कंपनी की फेस वैल्यू तीन रुपए देखने को मिलती है वो स्प्लिट के बाद में हमें एक रुपए देखने को मिलेगी। हर एक शेयर के बदले कंपनी दो शेयर्स आपको यहां पर देने जा रही है। और जिसकी रिकॉर्ड डेट की बात करें तो चार फरवरी दो हज़ार बाईस रखी गई है। यानी कि अगर आप इस पेनी शेयर्स के अंदर 4 फरवरी 2022 तक Investment करते हैं तो आप यहां पर स्प्लिट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। कंपनी का नाम है Integra garments and textile limited. जी हां दोस्तों, टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी। इसकी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न की बात करी जाए तो प्रमोटर्स के पास में 63% का स्टेक और पब्लिक इन्वेस्टर्स के पास में 36% का स्टेक हमें देखने को मिलता है। 18 करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली ये कंपनी, जहां कंपनी ने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं और 41 लाख रुपए का कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जनरेट किया है। जिसके सामने अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो तिरपन लाख रुपए का कंपनी ने नेट प्रॉफिट भी जनरेट किया है। लेकिन इस पेनी शेयर्स के अंदर Investment करने के लिए एक चीज को आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है कि शेयर अभी हमें जीएसएम लिस्ट के अंदर देखने को मिल रहा है, तो यहां पर आपको बल्क Investment बिल्कुल भी नहीं करना है। साथ ही साथ इस पेनी शेयर्स के अंदर हमें डीआईआई का भी काफी बड़ा स्टेक देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं लगभग साढ़े चार परसेंट का स्टेक हमें डीआईआई का भी यहां पर देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है Suzlon एनर्जी। कल से जो नया Trading वीक स्टार्ट हो रहा है इसमें Suzlon एनर्जी का शेयर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है, क्योंकि Suzlon एनर्जी ने रिसेंटली अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं, जिसमें कंपनी ने सैंतीस करोड़ तिहत्तर लाख रुपीस का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि पिछले 10 साल में का सबसे ज़्यादा हमें यहां पर देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी के CEO chief executive officer Ashwin Kumar की तरफ से भी जो स्टेटमेंट निकल कर आया है वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश हमें देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के सीईओ की तरफ से कहना है कि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशंस को देखते हुए भी कंपनी की जो ग्रोथ है वो बहुत ही यहाँ पर शानदार हमें देखने को मिल रही है। साथ ही साथ बजट से अश्विन कुमार यानी कि Suzlon के सीईओ को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन से, और वहीं Suzlon के सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की तरफ से हिमांशु मोदी की तरफ से भी जो स्टेटमेंट निकल कर आया है वो भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बड़ा देखने को मिल रहा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि रॉ मटेरियल की प्राइसेस जिस तेज़ी से बढ़ रही है ये हमारे लिए मार्जिन्स को, मार्जिन एंड वॉल्यूम्स को कंटिन्यू रखने में थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कतें पैदा कर सकती है। लेकिन अगर बजट में कोई बड़ी अपडेट्स विंड पावर सेक्टर कंपनियों को लेकर निकल कर आती है तो वो Suzlon के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। जैसा कि आपको पता है कि Suzlon group is one of the leading renewable energy solutions यहाँ पर देखा जाता है और वर्ल्ड में, वर्ल्ड प्रेजेंस में ये सेवनटीन कंट्रीज में टॉप नंबर पर हमें देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं अब Suzlon एनर्जी के शेयर होल्डर्स के अच्छे दिन यहाँ पर हमें आते हुए देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगले शेयर्स की बात करें जिसका नाम है KPIT टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। कल का दिन KPIT टेक्नोलॉजीज लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि कल के दिन कंपनी अपने क्वार्टरली रिजल्ट डिक्लेयर करने वाली है और साथ ही साथ कंपनी ने यहां पर डिविडेंड को लेकर भी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है, जिसकी एक्स डेट 10 फरवरी 2022 रखी गई है और कल ही के दिन हमें पता भी लग जाएगा कि कंपनी कितने रुपए पर शेयर्स का यहां पर डिविडेंड देने जा रही है।
इस शेयर को भी आप लॉन्ग टर्म पर्पज से अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हुए चल सकते हैं। कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और साथ ही साथ कंपनी प्रॉफिट मेकिंग भी हमें देखने को मिलती है। वहीं अगर इस कंपनी के भी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न की बात करी जाए तो इस कंपनी को लेकर फॉरेन इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा हमें बुलिश देखने को मिलते हैं। वहीं अगले शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिसका नाम है Tata power company limited. Haryana government की तरफ से एक बड़ी अपडेट्स यहां पर निकल कर आ रही है जिसका अल्टीमेटली बेनिफिट Tata Power को ही यहां पर सबसे ज़्यादा मिलने वाला है। यहां पर हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से एक ईवी ड्राफ्ट रेडी किया गया है जिसमें उन्होंने बताया है कि जितने भी commercial complex, housing societies and residential township से जिसे जो कि 5000 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा हैं, उन्हें यहां पर ईवी चार्जिंग स्टेशंस को अडॉप्ट करना होगा। ये ईवी सेक्टर के लिए बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है। साथ ही साथ हरियाणा गवर्नमेंट ने यह भी कहा है कि वो आने वाले सालों में लगभग 100 से 200 एकड़ लैंड के अंदर ईवी पार्क्स यहां पर बनाने वाले हैं, जिससे आने वाले समय में इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की डिमांड जिस प्रकार से बढ़ने वाली है उसमें ईवी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को भी इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो यदि आपने Tata Power के अंदर Investment कर रखा है तो लॉन्ग टर्म पर्पज से आप यहां पर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं।